ओम शान्ति आज की साकार मुली तेट नमबंबर तोहज़र बीस बारा मुख्य बाते जिन पर विचार विमर्ष करेंगे नमबर एक मीठे बच्ची तुम ही सच्चे अलोकिक जादू करो क्या बना दियाज? कैसे जादूगर? अलोकिक ऐसा जादूगर इस संसार में कोई नहीं होता क्या जादूगरी करते हैं? तुम्हें मनुष्य और देवता बनाने का जादू दिखाना है मनुष्य को देवता बनाने का जो दुनिया में और कोई नहीं दिखा सुखता अच्छे पुर्शार्थी स्टूडेंट के स्टूडेंट पास्विद ओनर होने का अर्थात विजे माला में आने का लक्षे रखेंगे अच्छे स्टूडेंट की पहचान क्या होगी विजे माला में आने का लक्षे रखेंगे जो अच्छे अच्छे स्टूडेंट होगे ताकि पढ़ाई करें पास्विद ओनर होने के लिए और अच्छे स्टूडेंट बनने के लिए पास्वित अउनर होने के लिए पड़ाई करेंगे तीज अब तुम रुहानी बच्चे जादूगर जादूगरनी बन गए हो इसलिए बाप को भी जादूगर कहते है बाप को जादूगर क्यों कहते है सुचा कभी बाप को जादूगर क्यों कहते है हम बच्चे जादूगर है बाप को जादूगर इसलिए कहते है बाप को बहुत ध्यान से समझना है बाबा क्या कहते है अब तुम रुहानी बच्चे जादूगर जादूगरनी बन गए हो इसलिए बाप को भी जादूगर कहते है युदि आप जादूगर जादूगरनी ना बनते तो बाबा को ये नाम नहीं मिल सकता था पात समय आया है बाबा को जादूगर बनाने वाले कौन और हमें जादूगर बनाने वाला कौन शिव बाबा हमें ऐसा जादूगरना ना सिखाता गुप्त रूप में सिखाता बाबा है हम उसे प्रैक्टिकल करते हैं तो नाम फिर बाबा को मिलता है नाम बाबा का होता है क्योंकि सिखाया उसने करने की विधी बताई उसने ऐसा कोई जादूगर नहीं होगा जो मुनुष्य को देवता बना दे ये जादूगरी है ना इस ग्यान को सुनकर नर से नारायन या मुनुष्य से देवता बन जाते हो देवताओं की भी सावरेंटी है ना तुम बच्चे अब श्रीमत पर भारत में डीटी सावरेंटी स्थापन कर रहे हो बाप तुम आत्माओं को ग्यान का तिसरा नेत्र देते हैं जिससे आत्मा जान जाती है शरीर बिगर तो आत्मा बात कर नहीं सकती बाप समझाते हैं मैं आया ही हूँ पावन बनाने बच्ची जो काम चिता पर बैट भस्म हो गए हैं उन पर आकर ज्यान की बरसात करते हैं उन्हें पुनर जीवित करते हैं तुम बच्चों को योग सिखलाता हूँ बाप को याद करो अर्थात बाप का कहना मानो तो विकार्म विनाश होंगे और तुम परिस्तान के मालिक बन जाएंगे जो सुना वो कह देते हैं सत दुनिया में क्या है जो किसी ने सुनाया सत बच्चन हनुमान पवन से पैदा हुआ सत वच्चन अरे भई हनुमान पवन से कैसे पैदा हो गया सत वच्चन कोई question नहीं उठाना जो कह दिया है वो सत वच्चन है बस फिर दूसरों को भी ऐसी बाते सुनाएंगे उपर से सूराज आया बच्चा दे के चला गया इंद्र आया उपर से बच्चा दे के चला गया तो कहने का है कि wonderful अभिवक्ति जो है न एक्स्प्लानेशन आन या स्टोरिया जो अन बिलीवेबल हैं वो सुना कर हमने क्या कहा सत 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 अब तुम बच्चों को राइट और रांग को समझाने का ज्यान चक्षू मिला है अब तुम्हें मिला है ज्यान चक्षू किस चीज का राइट और रांग समझाने का तो राइट करम ही करना है अब करना कैसा करम है राइट करम करना है अभी तुम शिरीमत पर राम राजे स्थापन कर रहे हो वो है नई दुनिया और यह है पुरानी दुनिया अब तुम बच्चों को राइट रांग को समझने की ज्यान चक्षू मिली है तो राइट करम ही करना है फिर दूसरों को भी ऐसी बाते दुनिया पर देवताओं की परचाई नहीं पर सकते पुरानी दुनिया पर देवताओं की परचाई नहीं पर सकते वह जो देवताय हैं वो पुरानी दुनिया में नहीं आ से क्यों कहां आएंगे नहीं दुनिया में आएंगे सत्य युग में आएंगे परचाई भी नहीं परशकती आएं तो उनकी परचाई भी बने योदि वो आएं ही ना तो उनकी परचाई भी लक्ष्मी का जड़ चितर उठाकर रखो तो परचाई पड़ेगे चैतन्य की नहीं पड़ सकती क्या मतलब जड़ मुर्ती खड़ी करेंगे उसकी परचाई हो जाएगे तो चैतन्य की नहीं पड़ सकती क्या मतलब चैतन्य की नहीं पढ़ सकती चैतन्य है आत्मा पर तो लक्षमी का का है लक्षमी यदि चैतन्य में हो तो उसकी परचाई नहीं पढ़ सकते क्योंकि सत्योग में पवित्र आत्मा होने के कारण उनके शरीर से ही लाइट निकलती है जिस light की कारण परचाई नहीं बनेगी क्योंकि बाहर की light पर उनका जिवन नहीं है उनका स्वेम उनकी वरी से ही ऐसी light निकलती है तो परचाई नहीं बन सकती इस रुहानी नशे में रहना है कि बाबा हमें डबल सिर्टाज बना रहे हैं हम है स्वादर्शन चक्रधारी ब्रामन पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर का ज्यान बुद्धी में रख कर चलना है पास्विद आनर होने के लिए बाब से सची सची प्रीत रखनी है प्रीत का मतलब कहना मानना बाब को याद करने की गुप्त मेहनत करनी है पुर्दान है सर्व गुणों के अनभवों द्वारा बाब को परतक्ष करने वाले अनभवी मूरत भव सर्व गुणों के अनभवों द्वारा बाब को क्या करना है परतक्ष करने वाले अनभवी मूरत भव स्लोगन है कारण को निवारण में परिवर्तन कर कोई भी कारण उसका क्या करो निवारण उस कारण का हाल कर दो अशुब बात को शुब करके उठाओ अशुब बात को अपने जीवन में कैसे ले क्या हो शुब करके उठाओ अपने जीवन में कारण का निवारण कैसे करेंगे कोई भी बात का कारण तो होता ही है आपके साथ अच्छा हो रहा है आपके साथ खराब हो रहा है उसका जिम्मेवर को हम है उसकी जिम्मेवर हम है क्योंकि हमने अच्छा किया था आज हमारे साथ अच्छा हो रहा है हम ने खराब किया था हमारे साथ खराब हुआ था जब ये हमारे जीवन में आता जाएगा तो नेचुरल हम क्या होते जाएंगे नकारण का निवारण करने वाले विगन विनाशक ओम शाम झाए जाएगा